नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ 8564880530 969606089752386445 55 यही नंबर है हमारे, सिर्फ जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, studyforcivil.services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, @studyforcivils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। पीटी एग्जामिनेशन 2022 के लिए लगातार पेड क्विजेस को हम देख रहे हैं, कंटिन्यू करेंगे उसको आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पिछले वीडियो जितने भी हैं नीचे प्लेलिस्ट में देखे होंगे, अगर आपने अब तक नहीं देखे तो प्लीज उसको देख लीजिए। हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन हमारे पास है कि हाल ही में प्रकाशित पुस्तक Putin his life and times है ना, किसने लिखी है? तो रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, उनके ऊपर लिखी गई एक ये किताब है और इसके लेखक हैं फिलिप शॉर्ट। सूखे के कारण खबरों में रही गार्डा झील किस देश की सबसे बड़ी झील है? ठीक है, तो यूरोप का जो देश है इटली, इसका नॉर्दर्न एरिया आप जो देखेंगे नॉर्दर्न इटली का, यहाँ पे गार्डा झील स्थित है। इसका पानी काफी क्लीन रहता है, इस वजह से भी चर्चा में रहती है। तो अभी रिसेंटली हुआ क्या है कि इस साल वहाँ पे बारिश जो है बहुत ही कम हुई है एक तरीके से, और स्नोफॉल वगैरह की जो घटनाएं होती हैं वो भी कम रही है। तो इसका वाटर जो है अपना अब तक के रिकॉर्डेड लेवल में सबसे ज़्यादा जो है वो कम हो गया, ठीक है, एकदम से लोवेस्ट हो गया था। तो इस वजह से गार्डा झील चर्चा में रही थी। तो ये ध्यान रखिए गार्डा झील कहाँ पे है, इटली में, है ना, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। हाल ही में केंद्र सरकार ने उद्योग के साथ अनुसंधान एवं विकास सहयोग को बढ़ावा देने के लिए किस प्लेटफॉर्म का अनावरण किया है? ठीक है, तो यहाँ पे जो है इंडस्ट्रीज में रिसर्च और डेवलपमेंट के जो है चीज़ों को प्रमोट करने के लिए मंथन प्लेटफॉर्म जो है 15 अगस्त 2022 को भारतीय रेलवे ने भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी सुपर वासुकी चलाई, जिसकी कुल लंबाई जो है वो कितनी है? तो देखिए south east central railway zone जो है, ठीक, तो इन्होंने इस ट्रेन को चलाया है। इसमें जो है सबसे लंबी ये हुई है हमारी अब तक की मालगाड़ी। इसकी कुल लंबाई थी लगभग 3.5 किलोमीटर। ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट होगा। इसमें 6 इंजन लगाए गए थे और 5 अलग अलग ट्रेन जो है उसको जोड़ करके कुल ये बनाया गया था पूरा ट्रेन। और इससे पहले जो है पिछले वर्षों में देखा जाए तो जो और भी हमारी मालगाड़ियां चलाई जा चुकी हैं, है ना, जिसमें से वासुकी है, है ना, त्रिशूल चलाई गई थी, शेषनाग चलाई गई थी, तो ये सब ट्रेन भी जो है अब तक की सबसे बड़ी ट्रेनों में थी। तो उससे सबसे ज़्यादा बड़ी अब ये चलाई गई है जिसका नाम है सुपर वासुकी। तो ये नाम ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाएगा।
एशिया का सबसे ऊंचा वन्यजीव गलियारा जो कि लगभग 12 किलोमीटर का है, कहाँ निर्मित किया जा रहा है? ठीक है, तो देखिए होता क्या है कि ये नेशनल पार्क्स वगैरह में वन्य जीवों के सेफ पैसेज के लिए, आने जाने के लिए, उनकी कोई घटना मृत्यु वगैरह ना हो तो उसके लिए यहाँ पे कॉरिडोर्स बनाए जाते हैं। तो एशिया का वन ऑफ the longest हो जाएगा ये, लगभग 12 किलोमीटर का, जो ये वन्य जीवों के लिए गलियारा बनाया जा रहा है राजाजी नेशनल पार्क उत्तराखंड में। ऋग्वेद के तृतीय मंडल के रचयिता कौन थे? तो देखिए सबसे जो हमारा पुराना वेद है ऋग्वेद ही है। इसमें जैसे हम देखते हैं ना कि इसमें कुल 1028 के आसपास सूक्त हैं, 10,000 से ज़्यादा ऋचाएं हैं और मंडल जो है उनकी कुल संख्या 10 है। तो यहाँ पे जो तीसरा मंडल है इसके रचयिता हैं विश्वामित्र। कोई स्पेशल बात जो हो तीसरे मंडल की फेमस वो बताइए जरा कमेंट करके। अशोक के शिलालेख जो कि शाहबाजगढ़ी और मानसेरा दो ये शिलालेख हैं, किस लिपि में लिखे गए थे ये बताना है, ठीक है। तो अशोकन इंस्क्रिप्शंस के बारे में आप पढ़ते हैं, जो मेजर एडिक्ट है, माइनर है, है ना, रॉक एडिक्ट, ये सब है। तो शाहबाजगढ़ी और मानसेरा जो है ये लिखा गया है आपका इसमें अरमाइक लैंग्वेज के अंदर खरोष्ठी लिपि में, ठीक। तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहाँ पे देखिए कुछ मेडिकल डिवाइसेस के नाम जो शॉर्ट फॉर्म में लिए जाते हैं, test जो होते हैं, डायग्नोस्टिक test होते हैं हमारे, और किस शरीर के अंग से या भाग से संबंधित हैं वो लिखे हैं। तो EEG यानी कि जो इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफी होती है वो मस्तिष्क यानी जो ब्रेन की कुछ एक्टिविटीज हैं उसको स्टडी करने के लिए करते हैं। मैमोग्राम से आपका जो ये हमारा वक्ष यानी कि चेस्ट का रीजन यहाँ पे स्टडी करते हैं। ऑडियोग्राम से जो है कान की चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाती है। ECG जो लिखा हुआ है, हाँ ये ठीक, ये वाला पेयर हमारा जो है ये गलत है। गलत क्यों है कि जो इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, है ना, तो इससे आपका जो गुर्दा यानी कि किडनी नहीं बल्कि जो हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज हैं उसको रिकॉर्ड किया जाता है। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस लिए फेमस है या किस लिए जाना जाता है? तो काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ये यहाँ पे असम में है, ठीक। और यहाँ पे पाए जाते हैं जो है एक सींग वाले गैंडे, है ना, वन हॉर्न्ड राइनोज, इसके लिए फेमस है काफी, तो हम बी ऑप्शन को चूज करेंगे। विश्व जल दिवस यानी कि वर्ल्ड वाटर डे जो है कब मनाया जाता है? तो ये मनाते हैं प्रतिवर्ष 22 मार्च को। विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय जो है ये कहाँ स्थित है? तो ये है जिनीवा स्विट्जरलैंड में। सी ऑप्शन करेक्ट होगा। एक क्वेश्चन का आंसर आप ये बताइए कि जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? भारत का प्रथम राष्ट्रीय सामुद्रिक पार्क कहाँ स्थापित किया गया है? ठीक है, तो इंडिया का जो फर्स्ट नेशनल मैरीटाइम पार्क है और मैरीटाइम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इन दोनों को यहाँ पे जो गुजरात में गल्फ ऑफ कच्छ वाला रीजन है यहाँ पे स्टैब्लिश किया गया है, ठीक, 1980 और 82 के टाइम पीरियड में।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक, तो इसमें देखिए लिखा है सी ऑप्शन में कि दूध में विटामिन सी पाया जाता है, परंतु ये गलत है। विटामिन सी आप ज्यादातर देखेंगे तो जो खट्टे फल होते हैं उसमें पाया जाता है, जैसे नींबू वगैरह हो गया, संतरा हो गया। दूध में अगर हम विटामिन की बात करें तो विटामिन डी की कुछ मात्रा पाई जाती है। इसके अलावा एसिड की बात करें तो लैक्टिक एसिड जो है ये पाया जाता है। तो इस वजह से ये वाला ऑप्शन जो है ये गलत था। किसने प्रधानमंत्री को राज्य के जहाज का कप्तान कहा? ठीक, तो देखिए पार्लियामेंट्री सिस्टम में जो मुख्य भूमिका निभाने वाला पद होता है वो प्राइम मिनिस्टर का होता है। ठीक, तो इसके संबंध में अलग अलग जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं अलग अलग देशों के, उन्होंने कुछ कथन दिए हैं। ठीक, तो यहाँ पे उसी क्रम में राज्य के जहाज का कप्तान है ना, यानी ऐसे समझिए कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो है वो जहाज है, उसका कप्तान कौन है? प्रधानमंत्री। तो इसी सेंस में ये स्टेटमेंट दिया गया है, एक एक्सपर्ट है, इनका नाम है मुनरो, है ना, इनके द्वारा। भारत का पहला मुख्य चुनाव आयुक्त इसमें से कौन था? ठीक है, तो आजादी के बाद अगर हम बात करें तो इलेक्शन कमीशन के जो चीफ, ये पहले इलेक्शन कमिश्नर हुए, इनका नाम था सुकुमार सेन, है ना, सी ऑप्शन करेक्ट है। और अगर हम वर्तमान की बात करें जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं तो ये कौन है? राजीव कुमार। अगला है कि मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति जो है वो कौन करता है? ठीक, यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है, तो अपॉइंटमेंट जाहिर सी बात है प्रेसिडेंट ही करते हैं, जो ऐसे पद हैं हमारे ज्यादातर। अगला है कि चुनाव आयुक्त को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो जो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं, देखिए एक तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, ठीक, उसके बाद दो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं। ठीक, तो अगर इनको पद से हटाना है तो राष्ट्रपति द्वारा हटाए जाते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त की सिफारिश पर। ठीक, ऑप्शन ए। चुनाव आयोग में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो अभी आपको बताया कि कुल जो 3 सदस्य होते हैं, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो इलेक्शन कमिश्नर्स। ठीक, मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? ठीक, तो यहाँ पे जो सर्विस कंडीशन है इनकी, देखिए 6 साल की होती है या फिर 65 साल की मैक्सिमम जो एज लिमिट है, अगर ये जो पहले इसमें से हो जाएगा उतनी जो है अवधि होती है इनके कार्यकाल की, तो बी ऑप्शन करेक्ट है। भारत के पहले परमाणु परीक्षण का नाम क्या था? ठीक है, तो न्यूक्लियर test जो हमने किया, न्यूक्लियर बम का एक तरीके से कह लीजिए, तो ये कैपेबिलिटी हमको मिली 1974 में, मई का महीना था, 18 मई का, है ना, 1974। यहाँ पे हमने राजस्थान के अंदर जो पोखरण रेंज है, यहाँ पे पहला परमाणु परीक्षण किया भारत का, जिसको कोड नेम दिया गया था आपका जो है स्माइलिंग बुद्धा। ठीक, मनमोहन सिंह ने उदारीकरण की नीति कब प्रस्तुत की? ठीक है, तो देखिए 1990 के दशक में जो है ये आरबीआई के गवर्नर रहे थे मनमोहन सिंह जी। तो यहाँ पे इकोनॉमी इंडियन काफी जो है स्ट्रगल कर रही थी, तो उसी समय जो लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन, ये सब के कॉन्सेप्ट और पॉलिसीज हैं ये प्रस्तुत की गई थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा जो है 91 ये करेक्ट हो जाएगा।
उदारीकरण की नीति लागू होने के समय भारत के प्रधानमंत्री इसमें से कौन थे? ठीक, तो अभी हमने देखा ऊपर कि 91 से जो है जून 91 से लेकर के मई 1996 तक ये प्रधानमंत्री रहे थे पीवी नरसिम्हा राव जी। ठीक, तो ये वाला हमारा विकल्प जो है करेक्ट हो जाएगा। उदारीकरण की नीति किस पंचवर्षीय योजना में अपनाई गई थी? ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो है इस टाइम पीरियड में देखेंगे तो ये 8वीं पंचवर्षीय योजना जो है ये कार्यरत है, ऑप्शन ए। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हिल्टन यंग आयोग की सिफारिशों के आधार पर किस वर्ष में हुआ था ये बताना है। तो एक कमीशन बनाया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा, हिल्टन यंग कमीशन, इन्होंने रिकमेंड किया था, तब आरबीआई की स्थापना हुई 1935 में। ठीक, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। आरबीआई एक्ट बनाया गया था 1934 का, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। आरबीआई एक्ट 1934 के द्वारा 1935 में इसकी स्थापना होती है कलकत्ता में। उसके बाद 1937 में जो है इसको ट्रांसफर किया जाता है आरबीआई का जो हेडक्वार्टर है मुंबई में, ठीक, महाराष्ट्र में। ठीक, आपको क्वेश्चन ये बताना है कि आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण यानी नेशनलाइजेशन हुआ है वो किस वर्ष में हुआ है। खैर यहाँ पे वो क्वेश्चन ही आ गया जो भी हमने आपसे पूछा कि नेशनलाइजेशन कब हुआ, तो ये 1949 में हुआ है। भारतीय रिजर्व बैंक के प्रथम भारतीय गवर्नर जो है वो कौन थे? ठीक, तो आपको पता ही होगा कि आरबीआई के जो चीफ होते हैं एक तरीके से वो गवर्नर की पोस्ट होती है। ठीक, नोट पे भी इनके साइन होते हैं, आपने देखा होगा। तो जब आरबीआई स्टैब्लिश हुआ तो उस समय ऑसबोर्न स्मिथ जो थे वो पहले गवर्नर बनाए गए थे। उसके बाद अगर हम बात करें पहले इंडियन गवर्नर की तो इनका नाम है सीडी देशमुख। और वर्तमान में कौन है गवर्नर आरबीआई का? शक्तिकांत दास। वर्तमान में शक्तिकांत दास भारतीय रिजर्व बैंक के कौन से नंबर के गवर्नर हैं? ठीक, तो देखिए ऑसबॉर्न स्मिथ पहले हुए थे तो वहां से काउंट करते हैं, तो अभी जो वर्तमान में ये शक्तिकांत दास जी हैं इनकी अपॉइंटमेंट हुई गवर्नर आरबीआई के रूप में दिसंबर 2018 में। ठीक है, और ये ऐसे जो है गवर्नर बनने वाले 25वें व्यक्तिगत पुरुष हैं। ठीक, तो इसमें से बी ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र के द्वारा किस तिथि को इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में घोषित किया गया? ठीक है, तो अभी हुआ क्या था कि मार्च में जो है general असेंबली के दौरान पाकिस्तान के पूर्व जो प्रधानमंत्री थे इमरान खान, उन्होंने प्रपोज किया था कि जो है इस्लाम के अगेंस्ट में जो ये एक तरीके से लोगों में डर है इस्लामोफोबिया, तो उससे बचने के लिए एक डे जो है उसको रिकॉग्नाइज किया जाए, international day to combat Islamophobia, है ना। तो ये जो डेट निर्धारित की गई है ये 15 मार्च है। काफी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, किसी ना किसी आपके शिफ्ट के एग्जाम में ये पूछा जाएगा पीटी में, ध्यान रखिएगा। हाल ही में भारत का पहला डिजिटल वाटर डेटा बैंक जिसका नाम दिया गया है एक्वेरियम, है ना, ये नाम ध्यान से देख लीजिए किस शहर में लॉन्च किया गया है। तो कर्नाटक के IT minister जो है उन्होंने बैंगलोर में इसको लॉन्च किया है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए कॉन्सेप्ट क्या है इसके पीछे, एक्वेरियम जो डिजिटल वाटर डेटा बैंक है, तो देखिए वाटर स्कैर्सिटी और जो वाटर पोल्यूशन है इन सब चीज़ों से लड़ने के लिए एक जितने भी वाटर रिसोर्सेज अलग अलग जगहों पे हैं जहाँ पे इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है या रिसर्च एंड डेवलपमेंट की ज़रूरत है, तो उस सभी का डेटा बना करके एक डिजिटल वाटर डेटा बैंक, है ना, इंफॉर्मेशन वाला बनाया गया है। ठीक है, तो इसको नाम दिया गया एक्वेरियम, जहाँ पे इस डेटा को फर्दर और भी रिसर्च और कह लीजिए जो वाटर की कमी है उसमें कह लीजिए मिलावट है, इन सब चीज़ों को दूर करने के लिए इस पे काम किया जाएगा, ठीक। तो ये ध्यान रखेंगे, ऑप्शन बी करेक्ट होगा हमारा। फसल विविधीकरण सूचकांक यानी कि क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन इंडेक्स, इसका उपयोग करने वाला पहला राज्य भारत का कौन सा बन गया है? तो ये है तेलंगाना। ऑप्शन ए जो है ये करेक्ट होगा। बेसिकली इसको जो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन इंडेक्स है इसको इस तरीके से लॉन्च किया गया है कि राज्य में कितनी जो क्रॉप्स में डाइवर्सिटी है, है ना, अलग अलग तरीके की क्या क्रॉप्स उगाई जा रही हैं, उसके क्या पैटर्न है, उसको एक तरीके के इंडेक्स में इन्होंने जो है एक तैयार किया है, जिसकी बेस वैल्यू है 1, है ना। तो 1 वैल्यू से ऊपर जैसे 2, 3, 4 जितना ज़्यादा बढ़ेंगे तो उसका मतलब ये है कि राज्य में उतनी ज़्यादा विविधता है हमारी फसलों के बीच में, ठीक। तो कुछ इस कॉन्सेप्ट के साथ इसको शुरू किया गया है, तो हमारा ए ऑप्शन करेक्ट है, इसको ध्यान रखिएगा। एक स्टेशन एक उत्पाद को लागू करने वाला पूर्वी तट का पहला स्टेशन कौन सा बन गया है, ठीक है। तो ये जो है एक नई स्कीम लॉन्च की गई है। इसमें बेसिकली रेलवे स्टेशन पर जो वहाँ लोकल में प्रोडक्ट है उसको एक तरीके से डिस्प्ले करना है ना, तो इसकी एक कह लीजिए मतलब इसी के लिए जो है कि स्कीम शुरू की गई है, एक स्टेशन एक उत्पाद। तो ईस्ट कोस्ट में देखेंगे तो हमारा जो विशाखापट्टनम है यहाँ के रेलवे स्टेशन जो है ये पहला बना है इस वन स्टेशन वन प्रोडक्ट को इम्प्लीमेंट करने वाला, तो इसको चुनेंगे। इसके बारे में थोड़ा डिटेल में पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, वन स्टेशन वन प्रोडक्ट। 18 मार्च 2022 को किस राज्य में डोल उत्सव यानी इसको डोल यात्रा भी कहा जाता है, ठीक है, जो कि रंगों का एक त्यौहार है, उसको मनाया गया। तो डोल यात्रा ऐसे सीधे सीधे भी पूछ लेते हैं, जैसे पिछली बार शायद ओणम आपसे पूछा गया था पीटी की परीक्षा में, है ना। तो ये जो रीजनल लेवल के त्यौहार हैं ये पूछे जाते हैं आपसे। तो डोल यात्रा जो है वेस्ट बंगाल में मनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कुछ स्थल हैं और उसके खोजकर्ता, यानी कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है हमारी उससे संबंधित ये स्थल हैं। तो देखिए जो चन्हुदड़ो का स्थल है जॉर्ज डेल्स लिखा, ये गलत है। इसके जो खोजकर्ता के रूप में यह माना जाता है 1931 के आसपास, ये इनका नाम है NG Majumdar, ठीक। तबकात ए नासरी की रचना मिनहास उस सिराज ने की, यह किस भाषा में लिखी गई एक पुस्तक है, ठीक है। तो लगभग जो है 1260 AD के टाइम पीरियड में ये पुस्तक लिखी गई है, जिसमें उस टाइम के जो ये मुगल कह रहा हूँ सॉरी मुस्लिम वर्ल्ड था, है ना, तो उसके जितने भी इवेंट्स थे उन सब के बारे में इंफॉर्मेशन इसमें कंपाइल की गई है। और ये फारसी यानी कि पर्शियन लैंग्वेज में इसको लिखा गया है। निम्नलिखित में से अबला बाबा की उपाधि किसने धारण की थी, ठीक है। तो इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय जो है ये बीजापुर सल्तनत का किंग था, तो इसने जो है ये टाइटल अडॉप्ट की थी, ठीक, ऑप्शन ए। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के जीवन पर आधारित पुस्तक कर्म योगी के लेखक इसमें से कौन है, ठीक। तो ये लिखी है पुस्तक जिनका नाम है ये रामेंद्र सिन्हा।
नेक्स्ट है कि टिलाइट क्या होता है, ठीक। तो देखिए जो हमारे ये ग्लेशियर्स होते हैं तो ये अपने इनमें भी तो कुछ जो सेडिमेंट्स होते हैं ना, अवसादी तत्व होते हैं, तो इन्हीं से बनी हुई जो हमारी अवसादी चट्टानें हैं, है ना, हिमानी निक्षेपण यानी कि जो ग्लेशियल डिपॉजिट्स हैं, इससे जो सेडिमेंट्री रॉक्स बनती हैं इसको टिलाइट कहा जाता है, ऑप्शन बी। हाल ही में प्रकाशित पूर्व भारतीय क्रिकेट कप्तान GR Vishwanath, इनका पूरा नाम था गुंडप्पा विश्वनाथ, है ना, तो इनकी आत्मकथा रिस्ट एश्योर्ड एंड ऑटोबायोग्राफी, ये पुस्तक का नाम है, इनकी आत्मकथा है। तो किसके द्वारा सह लिखित है ये? तो इसमें गुंडप्पा विश्वनाथ और एक जो ये सीनियर जर्नलिस्ट हैं आर कौशिक, है ना, इन दोनों ने मिलकर के लिखा है, डी ऑप्शन। वैश्विक पुनर्चक्रण दिवस 2022 किस दिन मनाया गया? ठीक, ग्लोबल रिसाइकलिंग डे की बात की जा रही है। तो जितने भी हमारे जैसे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हो गए या और भी जो अन्य तरीके के प्रोडक्ट्स हैं जिसको रिसाइकिल करके दोबारा यूज कर सकते हैं एनवायरनमेंट को नुकसान ना पहुंचाते हुए, तो उसको awareness फैलाने के लिए ग्लोबल रिसाइकलिंग डे मनाया जाता है प्रतिवर्ष 18 मार्च को, ठीक। तो 2022 का भी इसी दिन मनाया गया और अभी इस वर्ष का जो फोकस था एक तरीके से कह लीजिए इस डे का, है ना, थीम कह लीजिए, वो थी रिसाइकलिंग फ्रेटर्निटी, ठीक। तो इसको भी ध्यान रखेंगे। हमारा सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट था। और इसी प्रश्न के साथ इस वीडियो को यहाँ पे समाप्त कर रहे हैं। आपसे अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।